तो फिलाल मुख्यमंत्री अशोग घहलोत की और से बाल दिवस के अफसर पर बाल अधिकार सप्ताहक राजस्तरिय शुभारम कारिक्रम किया जारा है सिधालाइब रुख करेंगे कारिक्रम की और मुख्य सज्जव राजस्तान और माननी से अनुरूध पंडित जवाहरलाल नहरुजी के चित्र पर पुषपांजली और दीप प्रज्वलन के साथ आज के कारिक्रम का आगाज शुभारम और इस वक्त हमें उजालों की दस्तक सुनाई दे रही है प्रकाश के पुंज दीप क कि पच्चाप हम सुन ले जोती का अनुस्ठान इस मेला में माननी की करकमलों से और जब दीप का प्रज्वलन ऐसे संकल्पान करू की द्वारा हो तो सुनिश्चित है कि सहस्त्र भाव प्रकाश किर्णों से आज मुख्यमंत्री निवास का ये बातावरण ही नहीं सब पू कि बाल अधिकार सप्ता के तहत बाल दिवस के अफसर पर राजस्तरी शुभारम्ड के लिए वर्चुल कारिक्रम इस आयोजद में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत तावरा भिनंदन और इस वर्चुल कारिक्रम में मुख्याती थी माननी मुख्यमंत्री राजस्थान सरकार शी अशुक गहलूच जी हमारे साथ है हमारे साथ है शी गुविन से डोटासरा जी मानी शिक्षा राज्यमंत्री माननी राज्यमंत्री सामाजिक न्याय और अधिकारित वेभाग राजस्थान सरकार शी राजेंद्र सेह यादव शी निरंजन आर्य मुख्य सचिव राजस्थान शिमती संगीता बेनिवाल अध्यक्ष राजस्थान राज्य बाल संदक्षण आयोग और सच्व सामाजिक न्याय और अधिकारिता वेभाग डॉक्टर समेच शर्मा आयोत बाल अधिकारिता वेभाग शिमती अनुप्रेन से कुंतल और वीडियो से हमारे साथ जुड़े हुए सभी जिला का लेक्टर साहिबान, पुलिस अधिक्षक, बाल संरक्षण आयोग के सदशिगन जो आज यहां मुख्यमंत्री निवास पर हमारे साथ मौजूद हैं और बाल संरक्षण हित धारक गण, बाल संरक्षण के क्षेत्र में कारेरत वि उन सभी नौ निहालों का जो नहरुजी की वेश भूशा में पोशाक में आज यहां उपस्ते थे और पूरे देश से जुड़े हुए बच्चों का स्वागत, बाल दिवस की बहुत बहुत शुब कामनाए राजस्थान के पूरे प्रदेश के बच्चों की, स्वागत है प इस बाल सप्ताह के आयोजन का शुभारंब किया, इन गुबबारों को हमने देखा और आगाज किया पूरे एक खापते तक चलने वाले इस बाल सप्ताह का, आईए करते हैं स्वागत का सारस्वत अनुस्थान, रह दस्त और अंतस्त भाउं से पंडित नहरु की याद दिल आते बच्चे कर रहे हैं, चाचा नहरु का पसंदिदा गुलाब का फूल और नहरु टोपी से हमारे अतित्यों का स्वागत, और इस क्रम में सबसे पहले, शिया शोक गहलोत, माननी मुख्यमंतरी राजस्थान, आपका स्वागत करेंगे शिष्ठ कावट और नीरज शर्म चाचा नहरु का पसंदिदा गुलाब का फूल और नहरु टोपी भेट कर आपका स्वागत और सम्मान स्वागत और सम्मान के सिक्रम में हमारे बीच हैं शिगोविन सेंडोटासरा जी माननी राजे शिक्षा मंतरी आपके सम्मान के लिए आदित्य बंजारी और राहूल जैन माननी डोटासरा जी का सम्मान आदित्य बंजारी और राहूल जैन शिवति संगीता बेनिवाल जी अध्यक्ष राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षन आयो कार्थिक नापित और पुष्पिंद्र गुणावत आपका सम्मान कर रहे हैं श्री राजिन सिहादो जी का सम्मान डिव्यांश जैन और यश्निक्या और संगीता बेनिवाल जी का सम्मान कार्थिक नापित और पुष्पिंद्र गुणावत श्री निरंजन आरिये मुख्य सचेव राजस्थान आपका सम्मान करेंगे आयूश सिंगल और चिराग जैन हमने अपने अतितियों का गुलाब का फूल भेटकर और नहरू टोपी से सम्मान किया और आये करते हैं आप सभी का स्वागत शाप्दिक स्वागत और उसके लिए अनुरूद करना चाहेंगे शाशन सच्यों सामाजिक नियाय और अधिकारिता विभाग डॉक्टर समित शर्मा जीज बाल अधिकारिता विभाग एवं रायस्थान राजे बाल अधिकार सनक्षन आयोग के द्वारा आयजित बाल अधिकार सप्ता के शुभारम के राज्यस्तरिये समारों के माननिये मुख्य अतिती अधरनिये मुख्य मंत्री महदे माननिये शिक्षा मंत्री महदे माननिये समय एक नयम अधिकारता मंत्री महदे मुख्य सच्चिव महदे अध्यक्षा बाल अधिकार आयोग कि यहां पर मौदूद हमारे साथ श्री मनीश शर्मा जो शांती और अइंसा निदेशाले जो अभी माननिये मुख्य मंत्री महदे ने नया बनाया है और उनके साथ जो गांधी दर्शन टक्सिक्षन शिवर चल रहा है उसमें जो जैपूर संभाग के प्रतिभागी इस में समिलित हुए हैं साथ में महात्मा गांधी इंस्ट्ट ऑफ गवर्नेंस और सोशल साइंसिस की डॉक्टर बी एम शर्मा बरिष्ट गांधिवादी श्री अमरनाथ भाई सभी प्यारे बच्चों अतितियों और मीडिया के जो लोग यहां उपस्तित हैं साथ में सर हमारे साथ जिलों से सभी जिला कलेक्टर्स जिला पुलिस अधिक्षक CWC, JJ Board के जो मेंबर्स हैं वो जुड़े हुए हैं जिलों में काम करने वाली संस्था हैं और हमारे जो चैल्ड केर इंस्टूट्स हैं उसमें जो रहने वाले बच्चे हैं जिनकी हम देखबाल करते हैं वो भी इसमें जुड़े हैं मैं आप सभी का इस शुब हफसर पे बह बहुत बहुत अभी नंदन करता हूं कला संकाय में आपने 93.2 प्रतिशतंक प्रात्प किये हैं बहुत बहुत बधाई इस क्रम में अगला क्रम रितु मीना पुत्रिशी राम गोपल मीना उधियन के अर्से हैं और बारवी कक्षा में कला संकाय में आपने 90.6 प्रतिशतंक प्रात्प किये हैं अजय प्रकाश, पुत्र सी उधर प्रकाश, बाला श्रम जैपुर, दसवी कक्षा में बानवी प्रतिशतंकों के साथ, और संजय कुमार, पुत्र शी रामपाल रेगर और इनका सम्मान भी, इनके सहपाथी अजय प्रकाश ही प्राप्त करेंगे, बार्वी कक्षा में कला संकाय में 85.8 प्रतिशत अंकों के साथ, संजय कुमार, पुत्र शी रामपाल रेगर का ये सम्मान, पाला श्रम जैपुर के ही उनके सहपाथी सम्मान को प्राप्त कर रहे हैं, लक्ष्मी सुर्मन संस्थान जैपुर, दस्वी कक्षा में 86.67 प्रतिशत अंकों के साथ, और एक पोस्टर का विमोचन आज हम माननी के करकमलों से करने जा रहे हैं, नवंबर से 20 नवंबर बाल सप्ता का आयोजन, इस दौरान चित्रकला प्रतियोगिता, स्वास्त जांच शिवेर, बाल फिल्म का प्रदर्शन, बाल शम्मुक्त हस्ताक्षा रभ्यान, विधान सभा से स्टेचू सर्कल तक मेराथन, ऐसे कई कारिक्रम आयोजित किये जाएंगे, वो जानकारी इस पोस्टर में समाहित है, और उसका विमोचन आज हम यहां कर रहे हैं, बाल आयोग ने एक वेबसाइट तयार की है, इस वेबसाइट की लॉंचिंग, आज माननी के करकमलों से, रिमोट का बटन दबा कर, माननी से अनुरूद करना चाहेंगे, बाल आयोग की वेबसाइट की लॉंचिंग, क्लिक कर, और इस एतिहासिक मौके पर मौजूद है, आप सब हम सब, आज के सायोजुन की स्मृतियां माननी मुख्यमंतरी महोदय की स्मृतियों में काफी लंबे समय तक रहें, इसके लिए हमारे बच्चे कई रंगों से सजी एक पेंटिंग आपको भेंट करना चाहते हैं, माननी अध्यक्ष महोदया, और ये बच्चे इस पेंटिंग को आपको भेंट कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, इस रंगीन का लेवर में सजी एक पेंटिंग जिसमें माननी मुख्यमंतरी महोदय हमारे बच्चों के साथ रंग बिरंगी गुबारे उड़ा कर, अपने आनन्द की अभिव्यक्ति करते हुए, बहुत सुन्दर, बहुत उप्सूरत। अध्याद आकर्शक ये पेंटिंग और अब देव नारायन आवासी विद्यालेओं का लोकारपन आज माननी की करकमलोशी किया जाना है, सामाजिक म्याय और अधिकारिता वेभाग द्वारा देव नारायन योजना के अंतरगत, बालक बालिकाओं के लिए देव नारायन आवासी विद्यालेओं का संचालन किया जा रहा है, इसक्रम में आज दो नवीन निर्मित देव नारायन आवासी विद्यालेओं का लोकारपन, इसक्रम में सबसे पहले, देव नारायन बालक आवासी विद्यालेओं का लोकारपन, इसक्रम में सबसे पहले, देव नारायन बालक आवासी विद्यालेओं का लोकारपन, इसक्र और कख्षक 6 से कख्षा बारवी तक के चात्रों को निशुल का अध्यन और आवास की सुविधा इसमें उपलब्ध करवाई जाएगी और इसी क्रम में देव नरायन बालिका आवासी विद्यालय पीपलोद शाहपुरा जिला जैपूर और कख्षक 6 से बारवी तक के चात्रों को निशुल का अध्यन और आवास की सुविधा इसमें उपलब्ध करवाई जाएगी और अब बहुत विशेश सम्मान हम करने जा रहे हैं बाड मेर से हमारे बीच भांडियावास एनेच 25 बस दुरगटना जिसके बारे में आप सबने अभी अभी सुना होगा उस दुरगटना में सहायता करने वाले सहसी नागरीकों का माल्यार पढ़ कर सम्मान आज हम यहां करने जा रही हैं सच मुझ दूसरों के दुख दर्द और तकलीफों को महसूस करने वाले बिरले ही होते हैं और ऐसे वे लोग हैं जिनकी रगों में सिर्फ खूनी नहीं दौड़ता सहस का संचार भी होता है और इसकम में सबसे पहले चैना राम पिता का नाम किष्टा राम भांडि कर बस के अंदर यात्रियों को आपने बाहर निकाला आप हैं चैना राम है घीसु लाल जी पिता राम चंद्र पच पद्रा नल फिटिंग का आप कारे करते हैं और दुरगट न स्थनपल आपने यात्रियों को बाहर निकालने का कारे किया डूंगर राम पिता पद्मा राम भांडियावास आप देरी कारे करते हैं बाबू राम पिता उम्मेद राम भांडियावास कृशी कारे करते हैं जुगता राम पिता भूरा राम भांडियावास एलाइसी एजेंट हैं आप और आपने बस दुर्गवटना में बस से बाहर यात्रियों को निकाला भूर से हैं, पिता भेरू से हैं, भांडियावास वहन चालक है श्री रमेश, पिता बाला राम, भांडियावास, रशी कारी करते हैं सुरेश, पिता घेवाराम, मंदापुरा, टैक्सी ड्राइवर हैं गौतम गहलोत, भूरा राम माली, पिता का नाम, होम गार्ड की आप कारे करते हैं जनक गहलोत, पिता मांगीलाल गहलोत, निजी यातायात सलहकार हैं नरेश सोनी, SDM सहाथ, अच्छा, और टादीब डांगा जी, सहाथ, जो वहां मौके पर मौजूद थे, उनको भी बहुत-बहुत शुब कामना हैं कि उन्होंने इस कारे में बहुत अपनी निष्ठा से इस चीज को करा हैं माननी मुख्य मंत्री महोद है और सम्मानित मंच के साथ झाल